बॉलीवुड के किंग खान यानी shahrukh khan जो है, उनकी मच अवेटेड फिल्म Pathan के लिए उनके फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। जी हाँ, और इस फिल्म को लेकर कई ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि ये फिल्म एक मेगा बजट फिल्म है। और सबसे पहले तो ये कारण था कि इस फिल्म का जो बजट है वो 200 करोड़ का है। सेकंड ये बताया जा रहा था कि इस फिल्म के जो कास्ट है एक तरह से, जिसमें deepika padukone है, john ibrahim है, खुद किंग खान है, और इनकी फीस एक मैसिव फीस है। और इस पे जो रोल है john ibrahim का, उनका एक ऐसा विलन, एक दमदार विलन का रोल है जिसके लिए वो 20 करोड़ रुपए चार्ज कर रहे हैं। वहीं deepika padukone 15 करोड़ रुपए चार्ज कर रही हैं इस फिल्म में एक्ट करने के लिए। लेकिन क्या आपको पता है कि आखिरकार shahrukh khan की जो फीस है वो कितनी है? जी हाँ, shahrukh khan की फीस इतनी ज़्यादा मैसिव है जिसे सुनकर आप सब हैरान हो जाएंगे। जी हाँ, आपको बता दें कि पहले बता shahrukh khan इस फिल्म के लिए कोई फीस नहीं ले रहे हैं। अब भला ऐसा क्यों हो सकता है कि किंग खान आखिर फीस क्यों ले, क्योंकि 2 साल से shahrukh khan की कोई फिल्म नहीं आई, तो क्या आज ये दिन आ गया कि किंग खान इस फिल्म के लिए कोई फीस नहीं लेंगे? जी हाँ, अब आपको बता दें कि एक ऐसा करार हुआ है, खबरों की माने तो एक ऐसा, ऐसी डील हुई है यशराज और किंग खान के बीच में, जिसमें यह बताया जा रहा है कि किंग खान ने अपनी जो शर्त रखी है वो रखी है कि फिल्म का जितना मुनाफा होगा, जितना प्रॉफिट होगा, उसमें से किंग खान को 45% की हिस्सेदारी चाहिए। जी हाँ, 45%। क्या ये खबर सच है? क्या यशराज और इनकी डील हो चुकी है? तो आपको बता दें कि खबरें ये आ चुकी हैं कि इन दोनों की डील हो चुकी है और फिल्म का जितना भी प्रॉफिट होगा उसमें 45% किंग खान को मिलेगा। अब आजकल की जो फिल्में हैं वो 500 करोड़ के क्लब में तो पहुंच ही जाती है, खासकर वो सलमान खान की फिल्म हो, किंग खान की फिल्म हो, तो 500 करोड़ तो टच हो ही जाती है, कभी-कभी उससे ऊपर भी हो, अ, हो जाती है। अगर ये फिल्म 200 करोड़ की बजट की है और 500 करोड़ अगर ये फिल्म कमाती है, मतलब 300 करोड़ का 45% किंग खान को मिलेगा, यानी लगभग लगभग एक कर, अ, सौ करोड़, अ, एक सौ चालीस करोड़। सो ये एक बड़ी खबर जो कि सामने आ रही है और ये खबर काफ़ी ज़्यादा पक्की बताई जा रही है कि किंग खान ने करार कर लिया है एक तरह से यशराज के साथ, और यशराज मान भी गए हैं जो यशराज प्रोडक्शंस के साथ किया है, और यशराज प्रोडक्शंस की तरफ से उनके साथ उनकी डील हो चुकी है। आप क्या कहना चाहेंगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आप कितने बेताब हैं किंग खान के Pathan के लिए हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी अपडेट्स के लिए।